Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. तो अब तक हम पढ़ रहे थे लॉन्ग आंसर, अब हम पढ़ेंगे short question, short question type answer, ठीक है। तो यहाँ पर हमने पांच आपके क्वेश्चन कर लिए, डिस्कस कर लिए। आज हमारे पास छठा क्वेश्चन है, ठीक है। कह रहा है संकरण से आप क्या समझते हैं, मतलब संकरण को बताना है, ठीक है। hybridization क्या होता है। कह रहा है विभिन्न प्रकार के संकरणों का उपयोग उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले बताना है कि संकरण होता क्या है, उसके बाद क्या बताना है, विभिन्न प्रकार के संकरणों की उदाहरण सहित व्याख्या करनी है, ठीक है। तो संकरण की अगर हम बात करें, ठीक है, what do you understand by hybridization, तो संकरण होता क्या है, इसमें क्या होता है, देखो संकरण, इसमें ऊर्जा का पुनः वितरण होकर समान ऊर्जा व समान आकार के नए कक्ष बनने की घटना को क्या कहते हैं, संकरण कहते हैं। ऊर्जा का पुनः वितरण होकर समान ऊर्जा और समान आकार के जो ऑर्बिटल बनते हैं, ठीक है, कक्षक बनते हैं, उन्हीं को हम क्या कहते हैं, इस घटना को क्या कहते हैं, संकरण कहते हैं, ठीक है। और बने कक्ष हमारे क्या कहलाते हैं, संकरित कक्ष कहलाते हैं, ठीक। जैसे अगर हम बात करें कार्बन की, तो कार्बन का परमाणु क्रमांक आपका कितना है, छः, ठीक है। परमाणु क्रमांक कितना है, छः। इसका अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरोगे तो कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, one S two, two S two और टू पी टू। तो देखो ये पहला सेल है आपका, ठीक है, जो कि पूरी तरह से भरा हुआ है। ये दूसरा सेल है बाहरी कोश, ठीक है, टू एस और टू पी। तो देखो टू पी में कितने हैं, दो, और टू एस में कितने हैं, दो इलेक्ट्रॉन। अगर टू पी में छः होते और इसमें दो होते तो ये पूरा आठ हो जाते इसमें, ठीक है। तो आगे वाला हम सेल गिनते। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, पी में कितने इलेक्ट्रॉन है, दो। ये आपका क्या हो गया, वन एस, जो कि पूरी तरह से भरा हुआ है, और ये क्या है आपका टू एस, ठीक है, टू एस। और इधर क्या है आपका ये टू पी, जिसमें कि तीन सब ऑर्बिटल होते हैं, ठीक। इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है आपके, दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक। तो दो इलेक्ट्रॉन है। अब ये किसमें है आपका, ग्राउंड स्टेट में, किसमें है, ग्राउंड स्टेट में, ठीक है। जब ये कार्बन एटम, जब ये कार्बन एटम अपनी एक्साइटेड स्टेट में जाएगा, यानी कि उत्तेजित अवस्था में जाएगा, तो क्या होगा, तो ये जो एस का इलेक्ट्रॉन है, एक टू एस वाला, ये कहाँ पहुंच जाएगा आपका, टू पी के लास्ट में पहुंच जाएगा, ठीक है। जो खाली एक आपको दिखाई दे रहा है ये वाला कक्षक, इसमें पहुंच जाएगा एक टू एस वाला इलेक्ट्रॉन, ठीक है, टू एस का। तो यहाँ पर आपका केवल एक इलेक्ट्रॉन रह जाएगा, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ रह जाएगा टू एस में, और ये इधर तीन, पी में कितने पहुंच जाएंगे आपके, तीन हो जाएंगे, ठीक है। ये दो पी के थे आपके, ये किससे आया, एस से आया, ठीक है। कब, जब उत्तेजित अवस्था में पहुंचा आपका कार्बन एटम तब, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक एस और तीन तीन पी आपके मिलके क्या बना लेंगे, तो ये जो आपका संक्रमण बनेगा, मतलब हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे, एक एस का और तीन आपके किसके बन जाएंगे, तीन पी के। तो यहाँ पर हम क्या कहेंगे, एक एस का और तीन आपके पी के, तो क्या हो जाएगा इसका संकरण एस पी थ्री, यानी कि तीनों जो एक एस और दो पी आपस में मिलकर चार नए समान ऊर्जा के ऑर्बिटल का निर्माण कर रहे हैं। तो ये जो ऑर्बिटल होंगे ये कैसे होंगे आपके, हाइब्रिड ऑर्बिटल होंगे। कैसे होंगे, हाइब्रिड, यानी कि संकरित, ठीक है। तो इसी को हम क्या कहते हैं, संकरण, ठीक है। तो यानी कि कार्बन का संकरण कितना होता है, कार्बन कितने बॉन्ड बनाता है, चार बॉन्ड बनाता है, ठीक है। अब चार बॉन्ड देखो, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आ जाएगा, एक यहाँ पर आ जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाएगा और एक आपका यहाँ आ जाएगा, ठीक है। कोई भी दे सकता है, जैसे हाइड्रोजन मान लो, तो एक एक हाइड्रोजन अपना एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ यहाँ पहुँच जाएगा और क्या हो जाएगा, इसमें बॉन्डिंग हो जाएगी। तो कार्बन कितने बॉन्ड बनाता है, चार, और जब चार बॉन्ड होते हैं तो आपका संकरण क्या होता है, एस पी थ्री होता है, ठीक है। तो कार्बन में संकरण क्या होगा आपका, एस पी थ्री हो जाएगा, ठीक। ये आपको ध्यान रखना है, एस पी थ्री संकरण। नेक्स्ट कह रहा कह रहा इस विचार को किसने दिया था, लुइस, ये लीनियस पॉलिंग ने। किसने, लीनियस पॉलिंग ने 1931 में दिया था। कब दिया था, लीनियस पॉलिंग ने 1931 में। किसको, संकरण को, ठीक है। संकरण की जो विचारधारा थी वो लीनियस पॉलिस लीनियस पॉलिंग ने 1931 में दी थी, ठीक है। इसके अगर हम गुण की बात करें, प्रॉपर्टीज, इसके गुण क्या होते हैं संकरण के, कह रहा संकरित कक्ष समान ऊर्जा व समान आकार के होते हैं। जो संकरित कक्ष आपके बनते हैं वो कैसे होंगे, समान ऊर्जा और समान आकार, ठीक है। ऊर्जा भी आपकी कैसे होगी, समान, और आकार भी आपका कैसा होगा, समान आकार होगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा कह रहे हैं संकरण केवल संयोजक कक्षों में होते हैं। किसमें होते हैं, संयोजक कक्ष, यानी कि बैलेंस सेल में, जो बाहरी कोश होता है उसमें ही आपका जो संकरण है वो बनता है, ठीक है। अभी हमने देखा था कार्बन का टू पी टू और इधर क्या था आपका टू एस टू, ठीक है। तो ये सबसे बाहरी कोश था कार्बन का, ठीक है, टू वाला। थर्ड कह रहा है संकरित कक्ष में इलेक्ट्रॉन हो भी सकते हैं और नहीं भी। जैसे अभी हमने देखा था कि पी में कितने थे, दो इलेक्ट्रॉन थे, लेकिन एक जो लास्ट वाला था हमारा उसमें इलेक्ट्रॉन नहीं था, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, लेकिन संकरण आपका प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कह रहा है संकरण के प्रकार, टाइप्स ऑफ hybridization की अगर हम बात करें तो संकरण कितने प्रकार के होते हैं। मोस्टली संकरण कई प्रकार के होते हैं, लेकिन हमें यहाँ पर तीन ही चार प्रकार के संकरण पढ़ना है, ठीक है। एस पी थ्री होता है आपका, ठीक, देखो एस पी थ्री एस पी होता है और एस पी टू होगा, एस पी थ्री होगा, एस पी थ्री डी होगा, S P three D two होगा और S P three D three, ठीक है। इनमें से ही हमें कुछ पढ़ने होंगे, सभी नहीं पढ़ने हैं, ठीक है। इस प्रकार के संकरण होते हैं तो इनमें से हमें कुछ ही पढ़ने हैं, सभी आपको नहीं पढ़ने हैं। तो संकरण को निकालने की एक ट्रिक होती है, अगर अगर आपके किसी भी एटम में, किसी भी मॉलिक्यूल में, ठीक है, कोई अगर आपको मॉलिक्यूल दे रखा है, जैसे बात करूं मैं सी एच फोर की, ठीक है, सी एच फोर, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे कि कार्बन में कितने बॉन्ड है, चार बॉन्ड है। अगर हम बॉन्ड के आधार पर संकरण निकालेंगे, ठीक है, तो आपको याद रखना है कि बॉन्ड पेयर, ठीक है, बॉन्ड कितने हैं। अगर मान लो चार बॉन्ड है तो क्या हो जाएगा आपका एस पी थ्री हो जाएगा, ठीक है। और अगर पांच बॉन्ड है तो क्या हो जाएगा, sp3d, और छः बॉन्ड है तो क्या हो जाएगा sp3d2, सात बॉन्ड है तो क्या हो जाएगा sp3d3, ठीक है। और अगर तीन बॉन्ड है तो क्या हो जाएगा sp2, और टू बॉन्ड है किसी में तो क्या हो जाएगा आपका एस एस पी। ये आपको ध्यान रखना है, two bond, three bond, four bond, five bond, six bond और सेवन बॉन्ड, इतना आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जहाँ चार बॉन्ड होंगे वहाँ संकरण क्या होगा sp3, तीन बॉन्ड होंगे वहाँ पर क्या होगा sp2, जहाँ दो बॉन्ड होंगे वहाँ पर क्या होगा sp, जहाँ पांच बॉन्ड होंगे वहाँ पर क्या होगा sp3d, छः बॉन्ड होंगे वहाँ पर क्या हो जाएगा sp3d2, और सात बॉन्ड होंगे वहाँ पर हो जाएगा आपका sp3d3, ठीक है। अभी जो sp3d3 होता है इसमें एक आपका एस ऑर्बिटल होगा और तीन आपके पी ऑर्बिटल होंगे, ठीक है, और डी आपका एक डी ऑर्बिटल होगा। ये आपके होंगे समान ऊर्जा के तीन ऑर्बिटल, एक एस का और पी के तीन और एक आपका पी उसका हो जाएगा डी का, सॉरी पी नहीं है डी है। तो ये सभी मिलके क्या बना लेंगे, एक नया हाइब्रिड ऑर्बिटल बना लेंगे, ठीक है, उसी को हम कहते हैं संकरित ऑर्बिटल। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, सबसे पहले आपको दे रखा है sp संकरण, ठीक है, क्या होता है इसके बारे में हम बात करेंगे। sp hybridization कह रहा है इसमें संकरित कक्ष दो होते हैं, कितने होते हैं, दो संकरित कक्ष होते हैं, एक आपका एस का होगा, दूसरा किसका होगा, पी का होगा, ठीक है। कह रहा है आकार रेखीय तथा बंध कोण कितना होता है, 180 डिग्री का होता है, ठीक है। जैसे अगर हम बात करें C2H2, किसकी, C2H2, यहाँ पर देखो एक बॉन्ड दो बॉन्ड, ठीक है, और यहाँ पर क्या होगा आपका, यहाँ पर एक सिग्मा और दो पाई बॉन्ड पाए जाते हैं। ये आपका क्या हो गया पाई बॉन्ड, ये क्या हो जाएगा आपका पाई बॉन्ड, ठीक है। तो इस प्रकार के संकरण में जहां पर आपको केवल दो सिग्मा बॉन्ड मिल जाए, कितने बॉन्ड मिल जाए, दो सिग्मा बॉन्ड मिल जाए। यहाँ पर ये आपको तीन दिखाई दे रहे हैं, इसमें केवल एक सिग्मा बॉन्ड होता है और दो पाई बॉन्ड होते हैं। क्या होता है, एक सिग्मा और दो पाई बॉन्ड होते हैं आपके ट्रिपल बॉन्ड में, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर केवल आपको एक बॉन्ड गिनना है, एक बॉन्ड, ये कितने बॉन्ड हो गए आपके, दो। जब दो बॉन्ड होते हैं तो संकरण क्या होता है आपका, sp संकरण होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो हम कह सकते हैं कि इस वाले कार्बन कार्बन का जो संकरण होगा वो क्या होगा आपका, sp संकरण होगा। इस वाले कार्बन का भी जो संकरण होगा वो क्या होगा आपका, sp संकरण होगा, ठीक है। जब दो बॉन्ड बनाता है कोई भी मॉलिक्यूल की अगर हम बात करें, जैसे ए बी टू टाइप की अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या है, ए और बी कितने हैं आपके, टू, ठीक है। तो इस तरह का जहाँ भी बॉन्ड बनेगा तो उसके बीच में जो एंगल होगा वो कितना होगा, 180 का एंगल होगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और इसकी शेप कैसी हो जाएगी, लीनियर, कैसी हो जाएगी, लीनियर, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। जहाँ sp hybridization होगा वहाँ शेप कैसी हो जाएगी आपकी, लीनियर हो जाएगी, यानी कि रेखीय रहेगा, ठीक है।
नेक्स्ट sp2 की अगर हम बात करें, sp2 क्या होता है, इसमें क्या होगा, एक एस का और दो पी और पी के ऑर्बिटल होंगे, ठीक है। sp2 hybridization की बात करें, कह रहा है इसमें संकरित कक्ष कितने होते हैं, तीन होते हैं, ठीक है। और इसका आकार त्रिकोणीय होता है, ठीक है, त्रिकोण की तरह होता है, तथा बंद कोण कितना होगा, 120, कितना होगा आपका 120 का, ठीक है, ऐसे। तो इनके बीच में ये बॉन्ड एंगल कितना होगा आपका, 120 का होगा, ठीक है। जैसे अगर हम बात करें बी सी एल थ्री, यहाँ पर आपका बी दे रखा है। अब देखो बी से जो तीन सी एल लगे हुए हैं, ये इनके बीच में बॉन्ड एंगल कितना होगा आपका, 120 का होगा, ठीक। यहाँ सी एल, यहाँ सी एल और यहाँ सी एल, कुछ इस तरह से। तो ये क्या हो जाएगा आपका 120 का एंगल हो जाएगा। और इसकी अगर हम बात करें आकार, आकार कैसा था हमारा, त्रिकोणीय, कैसा हो जाएगा, त्रिकोणीय, ठीक, ट्रायंगल, ट्रायंगल इसका शेप हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका triangular structure of B C L three का, ये हो गया आपका एस पी टू। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आपको दे रखा है एस पी थ्री, क्या है, थर्ड है आपका एस पी थ्री, इसमें एक एस का होगा और तीन पी के ऑर्बिटल होंगे, ठीक है। तो ये आपस में मिलके क्या बनाएंगे, एस पी थ्री संकरण, यानी कि एस पी थ्री hybridization की अगर हम बात करें तो कह रहे हैं इसमें संकरित कितने कक्ष होते हैं, चार कक्ष होते हैं। इनका जो आकार होता है वो कैसा होता है, टेट्राहेड्रल होता है। कैसा होता है, टेट्राहेड्रल, आपका चतुष्फलकीय आकार होता है। कैसा होता है, चतुष्फलकीय आकार होता है, ठीक है, टेट्राहेड्रल। और इनका बंध कोण कितना होता है, 109 डिग्री 28 मिनट का, कितना होता है ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, 109 डिग्री और 28 मिनट का, किसमें, टेट्राहेड्रल में, ठीक है। जैसे हम बात करें सी एच फोर की, तो सी एच फोर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपका क्या है, कार्बन, इस कार्बन से कितने हाइड्रोजन लगे हैं आपके, चार हाइड्रोजन, ये चार हाइड्रोजन लगे, ठीक है। इनको आपस में मिला दो, इनको मिलाने पर जो आपको आकृति प्राप्त होगी वो कैसी होगी, टेट्राहेड्रल। कैसी होगी, टेट्राहेड्रल, जिसे हम चतुष्फलकीय कहते हैं। क्या कहते हैं, चतुष्फलकीय आकृति। कैसी हो जाएगी आपकी, चतुष्फलकीय हो जाएगा, ठीक है, टेट्राहेड्रल। और इसका एंगल कितना हो जाएगा आपका, 109 डिग्री और 28 मिनट का, ठीक है। ये हो जाएगा tetrahedral structure of C H four का, ठीक। नेक्स्ट कह रहा है एस पी थ्री डी, क्या कह रहा है, एस पी थ्री डी संकरण क्या होता है, S P three D, S P three D hybridization. इसमें क्या होगा आपका, एक एस का होगा, दो पी के होंगे और एक डी का होगा, तो कितने हो गए, एक और दो तीन और एक चार। तो कह रहा है इसमें चार कक्ष होते हैं, कितने होते हैं, चार कक्ष होते हैं। और इसका आकार कैसा होता है, स्क्वायर प्लेनर। कैसा होगा आपका, स्क्वायर प्लेनर, यानी कि वर्ग समतल। कैसा होगा, वर्ग समतलीय होती है इसकी आकृति। कह रहा है बंद कोण कितना होता है इसका, नाइन्टी, नाइन्टी डिग्री का एंगल होता है, ठीक है, चारों के बीच में। जैसे यहाँ पर ले लो अपना ई ए और इससे जो भी लगा है ए बी सी और डी, तो इनके बीच में जो बॉन्ड एंगल होगा वो कितने का होगा आपका, नाइन्टी का होगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। कह रहा है जैसे P T N H three का होल ट्वाइस और सी एल टू, ये आपका क्या आ गया, कोई कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, ठीक है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, ठीक, जो कि आपका क्या शो कर रहा है, एस पी थ्री डी को, ठीक है, एस पी थ्री डी संकरण को शो कर रहा है। यहाँ पर देखो आपका प्लेटिनम दे रखा है, इससे कितने सी एन एच थ्री लगे हुए हैं, दो एन एच थ्री लगे हुए हैं और दो ही क्या लगे हुए हैं आपके सी एल, तो यहाँ पर दो आपके एन एच थ्री आ गए, ठीक है, एक एन एच थ्री और दूसरा एन एच थ्री, एक सी एल आपका ये आ गया और दूसरा आपका ये आ गया, ठीक है, एक सी एल और दूसरा सी एल। तो ये किस तरह के, किस तरह की मतलब संकरण को शो करेगा, एस पी थ्री डी वाले को, ठीक है, ये आपको इसका एग्जाम्पल याद रखना है, ठीक है, पी टी और एन एच थ्री का होल ट्वाइस और सी एल टू, तो ये किसको शो करेगा आपका, एस पी थ्री और डी को शो करेगा, ठीक है। नेक्स्ट आपसे कह रहा है S P three D, S P three D, एक एस का, तीन पी के होंगे, एक इसका होगा, ठीक है, तो टोटल कितने हो जाएंगे इसमें, पाँच हो जाएंगे। संकरण क्या है, एस पी थ्री hybridization, इसमें संकरित कक्ष कितने होते हैं आपके, पाँच होते हैं, ठीक है, एक एस का होगा और तीन पी के और एक, एक हो जाएगा डी का हो जाएगा, तो टोटल कितने हो जाएंगे, पाँच हो जाएंगे। और इसका जो आकार होता है वो कैसा होता है, ट्रायंगुलर बाई पिरामिडल। कैसा होता है, ट्रायंगुलर, ऐसे हो गया ट्रायंगुलर और बाई पिरामिडल, मतलब एक पिरामिड आपका ऊपर से बन जाएगा और दूसरा पिरामिड आपका नीचे से बन जाएगा, ठीक है। एक अगर पिरामिड की अगर हम बात करें तो ये कुछ इस तरह से होता है आपका, इस तरह से बनता है पिरामिड, ठीक है। तो ये हमारी अगर समतल है, इसके ऊपर से अगर हम एक ऐसे इस, इसके ऊपर लगा दें, एक जस्ट इसके पीछे लगा दें, तो जो ऊपर लगेगा वो कुछ इस तरह से इसको कवर्ड कर लेगा, ठीक है। तो क्या बन जाएगा, फिर एक पिरामिड ऊपर से बन जाएगा आपका, दूसरा पिरामिड आपका कुछ नीचे से इस तरह से बन जाएगा, ठीक है। तो कैसा हो जाएगा, बाई पिरामिड, एक पिरामिड और दूसरा ये पिरामिड। तो आकृति कैसी होती है, ट्रायंगुलर और बाई पिरामिड, ठीक है। तथा बंद कोण कितना होता है, वन ट्वेंटी का, इनके बीच में बॉन्ड एंगल कितना हो जाएगा आपका, वन ट्वेंटी का। और नब्बे का, नब्बे का कहाँ होगा, जो जस्ट इसके ऊपर लगा होगा, इसका इसके बीच में कितने का होगा, यहाँ पर आपका होगा नाइन्टी का, ठीक है। जो बिल्कुल ऊपर लगा होगा, अबव द प्लेन लगा होगा, एक एक क्या लगा होगा, बिलो द प्लेन, ठीक है। तो जो ऊपर लगा होगा प्लेन के, वो क्या करेगा, इस प्लेन के साथ में नाइन्टी का एंगल बनाएगा, ठीक है। और जो नीचे लगा होगा वो भी इस प्लेन के साथ में कितने का बनाएगा, नाइन्टी का एंगल बनाएगा, ठीक है। और ये जो तीनों आपके सी एल सी एल लगे हुए हैं साइड से, ये ट्रायंगुलर शेप में लगे हुए हैं, तो इनके बीच में जो एंगल होगा वो कितना होगा आपका, वन ट्वेंटी का होगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, पी सी एल फाइव में।
फास्फोरस पेंटाक्लोराइड। तो ये शो करता है आपका एस पी थ्री डी को। नेक्स्ट अगर हम बात करें S P three D two की, ठीक है, अगला है आपका S P three D two D two, एक एस का है, तीन पी के हैं और दो इसके हैं, कितने हो गए? छः। कितने हो गए? छः। S P three D two संकरण, S P three D two hybridization, इसमें संकरित कक्ष कितने होते हैं? छः होते हैं, ठीक है। और कह रहा है इसका आकार कैसा होता है? ऑक्टाहेड्रल। कैसा होता है? ऑक्टाहेड्रल, ठीक है, यानी कि षटफलकीय। कितनी भुजाएं होती हैं इसमें? छः भुजाएं आपको देखने को मिल सकती हैं, ठीक। और बॉन्ड एंगल कितना होता है? 90 का बॉन्ड एंगल होता है। जैसे अगर हम बात करें एस एफ सिक्स की, तो एस से कितने कितने लगे होंगे? एफ सिक्स एफ लगे होंगे, ठीक है, कुछ इस तरह से F F F F F. तो ये क्या हो जाएगा आपका S P three D two. यहाँ पर आपका सल्फर है, सल्फर से कितने फ्लोरीन लगे हुए हैं? छः फ्लोरीन आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो बॉन्ड एंगल की अगर हम बात करें तो बॉन्ड एंगल कितना हो जाएगा इनके बीच में? 90 का, ठीक है। एक दो तीन चार, तो सब कितने का हो जाएगा? 90 का, और ऊपर वाला भी कितने का हो जाएगा आपका? 90 का हो जाएगा, ठीक है। तो बॉन्ड एंगल कितना हो जाएगा आपका? 90 का। तो ये आपका सो हो जाएगा एस पी थ्री और डी टू संकरण, ठीक है जी। आपको ध्यान देना है इस पर। नेक्स्ट आपका है S P three D two, एक एस का होगा, तीन पी के होंगे और तीन ही आपके किसके होंगे? डी के। तो कितने हो जाएंगे? छः और एक सात, कितने हो जाएंगे? सात। तो इसमें आपके S P three D three संकरण की अगर हम बात करें, S P three D three hybridization, इसमें संकरित कक्ष कितने होते हैं? सात होते हैं। कितने होते हैं? सात होते हैं। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसका जो आकार होता है वो कैसा होता है? पेंटागोनल बाय पिरामिडल। कैसा होगा? पेंटागोनल बाय पिरामिडल, ठीक है। पेंटागोनल कुछ इस तरह से इसकी आकृति बन जाएगी। एक पिरामिड आपका ऊपर बन जाएगा, दूसरा पिरामिड आपका नीचे से बन जाएगा, ठीक है। तो इसी को कहते हैं पेंटागोनल। ये आपका पेंटागोनल है। बाय पिरामिड, एक पिरामिड आपका कुछ यहाँ से इस तरह से बन जाएगा, ऐसे ऐसे, और एक नीचे से बिल्कुल ऐसे ही बन जाएगा, ठीक है। तो ये आपका क्या कहलाएगा? पेंटागोनल बाय पिरामिड, ठीक। तथा बंध कोण कितने का होगा? 90 का। एक दो तीन चार, ये चार होगा तो कितने का होगा? 90 का, ठीक है। तथा 72 का, 72 का किसके बीच में होगा? जो आपका साइड से लगे होंगे, ठीक। इस तरह ये बन गया, यहाँ पर चार और एक ये पाँच, तो पाँच और इसके बाद एक जो तिरछा सा लगा होगा ये, ठीक है, जैसे ये आपको दिखाई दे रहा है, इसके बीच में आपको कितने का होगा? 72 का। कितने का होगा? 72 का। बाकी कितने का होगा? सब में 90 का होगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। क्या है यहाँ पर I F seven, for example I F seven की बात कर रहा है। यहाँ पे क्या लगा हुआ आपका? आयोडीन। इसमें बॉन्ड कितने हैं? एक दो तीन, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बॉन्ड बना रहा है, ठीक है। जब सात बॉन्ड बनते हैं तो आपका क्या हो जाता है? S P three और ये डी थ्री, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, I F में क्या हो जाएगा आपका S P three D three को ये शो करेगा, ठीक है। तो बॉन्ड के आधार पर हमने जाना था कि हम किस तरह से hybridization को निकालते हैं, ठीक है, या किस तरह से हम संकरण को निकालते हैं। जैसे हमने देखा था सी एच फोर में कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना था, छः, तो क्या हो जाता है one S two, two S two और टू पी आपका कितना था, टू। तो ये तो आपका पहला जो सेल है वो भरा हुआ है। लास्ट वाले सेल को हम देखते हैं, ठीक है, बैलेंस सेल को, किसको देखते हैं, बैलेंस। संयोजी कोश की हम बात करते हैं, ठीक है। संयोजी कोश में जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो कार्बन के संयोजी कोश में आपके चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। दो कहाँ होंगे आपके एस सेल में होंगे और दो कहाँ होंगे आपके पी में होंगे, ठीक है, जो कि एक एक। अब ये किसमें होता है आपका ग्राउंड स्टेट में होता है। जब ये कार्बन एटम एक्साइटेड स्टेट में पहुंचता है तो एस से निकलकर एक इलेक्ट्रॉन कहाँ पहुंच जाता है आपका पी में पहुंच जाता है, ठीक है, एस पी पी, ये हो गया। अब देखो एक एस में है और तीन किस में है, पी में, तो क्या हो जाएगा आपका एस और पी थ्री, ठीक है, जहाँ पर आपके कितने बॉन्ड होते हैं, चार बॉन्ड लगे होते हैं, ठीक है। ये तो हो गया आपका बॉन्ड के आधार पर। अगर आप सिग्मा बॉन्ड के आधार पर, सिग्मा बॉन्ड या पाई बॉन्ड के आधार पर अगर हम बात करेंगे, ठीक है, तीन सिग्मा तो क्या हो जाएगा आपका एस पी टू, चार अगर सिग्मा बॉन्ड हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा आपका एस पी थ्री, ठीक है, और दो सिग्मा बॉन्ड हो जाएंगे आपके तो क्या हो जाएगा एस पी हो जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक। तो आज का क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होता है, मिलते हैं इसके बाद अगले वीडियो में, ठीक है। उसमें हम बात करेंगे जो भी हमारा संकरण पड़ा था उससे संबंधित किसी भी मॉलिक्यूल से मॉलिक्यूल की संपूर्ण जानकारी, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आपको सभी नोटिफिकेशन मिलते रहें और जो भी नई अपडेट आती है वो हम अपलोड करते रहते हैं और किसी भी जानकारी से आप वंचित ना रहें। तो बने रहिए हमारे साथ और करते रहिए अपनी तैयारी। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.